mp board कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों को गणित सब्जेक्ट से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाला हूँ। तो जो प्रश्न मैं बताऊंगा वो वार्षिक और आप लोगों के अर्धवार्षिक और प्री बोर्ड के लिए, फिलहाल प्री बोर्ड तो इस साल नहीं होने वाला है, तो आपके अर्धवार्षिक और वार्षिक पेपर के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो मैं अभी आपको परीक्षा अध्ययन दिखा रहा था। परीक्षा अध्ययन में आपको मैं गणित सब्जेक्ट दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो गणित सब्जेक्ट और जो प्रश्न बैंक में जो प्रश्न है, जैसे आपके ब्लू प्रिंट में दिया है दो नंबर और चार नंबर के प्रश्न, इस जो अभी अध्याय बताऊंगा उस अध्याय से आने वाले हैं। लेकिन जो प्रश्न बैंक है उसमें दो अंक के प्रश्न ना प्रश्न बैंक में नहीं दिया है, तो ये तो गलत बात है, जबकि दो अंक के प्रश्न आपके ब्लू प्रिंट में है, तो उसी हिसाब से एग्जाम में प्रश्न आएंगे। तो आपको क्या करना है, दो अंक के प्रश्न की तैयारी या आप पूरा परीक्षा अध्ययन से पढ़ सकते हैं, और परीक्षा अध्ययन से नहीं पढ़ना चाहते, सिर्फ प्रश्न बैंक से पढ़ना चाहते हो तो भी कोई बड़ी बात बात नहीं है। पर प्रश्न बैंक में जो प्रश्न दिए हुए हैं वो प्रश्न आ, आ, जो आपका परीक्षा अध्ययन उसमें नहीं है, लेकिन दो नंबर के जो प्रश्न है ना वो प्रश्न बैंक में नहीं है, तो वहां पे सिर्फ चार नंबर की जानकारी दी है, दो नंबर की जानकारी नहीं दी गई है। तो क्या करोगे, दो नंबर के लिए आपको इन सारे प्रश्नों को बना के देखना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो ये सारे प्रश्न हैं, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे इसका उत्तर देखो, दूसरा का उत्तर है, बहुत आसान प्रश्न है। देखो एक प्रश्न मैं समझाऊंगा आपको पूरा समझ में आ जाएगा, कोई भी मान लो, ठीक है। मैं दूसरा प्रश्न आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे ये एक समीकरण है, ये दूसरा समीकरण है। पहला समीकरण जो है ये ए है, बी है, सी है। तो ये पहला समीकरण मतलब A one, A two, A one, B one और सी वन होगा, ठीक है। ये दूसरा समीकरण है तो ये ए बी सी, तो क्या कहोगे, ए टू कहोगे, बी टू कहोगे और इसको सी टू कहोगे। तो देखो ए वन का मान कितना आया, ए वन का मान नौ, बी वन का मान तीन, ये ऊपर ऊपर वाला मान उसी का है, ठीक है। और सी वन का मान कितना है, बारह। इसी तरह से नीचे में जो है वो किसका मान है, ए टू का, बी टू का कितना है देखो, और सी टू का मान चौबीस। और इसे अब हम लिख कैसे सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं प्रतिच्छेद कर ही कह रहा है, तो इस तरह से हम इसको एक दूसरे में भाग देके लिख सकते हैं, ठीक है। जब हल करेंगे तो देखो ये बराबर, ये भी बराबर, ये भी बराबर, सभी मान बराबर है, मतलब ये रेखा क्या होगा, समांतर रहेगा। समझ में आ गया। तो आपको बस इतना ही बताना है। इसके तीन नियम होते हैं। ये वाला जो नियम है ये कौन सा नियम है, तो ये जो नियम है ये इस नियम को हम क्या कहेंगे, देखो एक तो होता है अनेक अनंत अनेक हल, अद्वितीय हल, कोई हल नहीं, तो इसको कहते हैं कोई हल नहीं, ठीक है। इसको अनेक अनंत हल कहते हैं। और ये वाला जो हल दिखाई दे रहा है इस प्रकार के हल है, ये दोनों मान बराबर, लेकिन ये नहीं, तो ये अनंत मतलब इसके कोई हल नहीं है, ये होगा, ठीक है। तो समझ में आ गया। और ये वाला जो है यहाँ पे तीनों को बराबर नहीं है बता रहा है, तो तीनों को बराबर नहीं है बता रहा है, इसका मतलब ये अद्वितीय हल है। समझ में आ गया, क्रॉस हो रहा है मतलब ये अद्वितीय हल है। तो इस तरह से ये प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा दो नंबर में।
और यहाँ पे देखो दूसरा दिया हुआ है, ये भी सेम टू सेम वैसा ही है, ठीक है। संगत है कि असंगत है बस बताना है, कोई बड़ी बात नहीं है, हल तो सेम रहेगा ना, वही जैसा अभी मैंने बताया था वैसा ही। तो ये जो प्रश्न अभी मैं दिखा रहा हूँ इसका उत्तर देख लो, पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है। ये तीनों प्रश्नों का उत्तर आप लोग देख लो। और यही तीनों प्रश्न जो है दो नंबर के प्रश्न में इसी से रिलेटेड प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। अब मैं आप लोगों को जो प्रश्न दिखाने वाला हूँ ये सब तो एक एक नंबर के प्रश्न है और चार नंबर के प्रश्न, क्योंकि एक नंबर की भी प्रश्न आएगा तो एक नंबर के प्रश्न परीक्षा अध्ययन को भी पढ़ोगे तो भी फंसेगा, प्रश्न बैंक को पढ़ोगे तो भी फंसेगा। तो प्रश्न बैंक चाहे पढ़ो चाहे परीक्षा अध्ययन पढ़ो, क्योंकि सरल रहता है ना, गणित का प्रश्न बहुत सरल रहता है, बहुत आसानी से इनके प्रश्नों का उत्तर आप बना सकते हो। तो चलो मैं आपको दिखाता हूं। देखो निम्नलिखित में से दो चरों में रैखिक समीकरण है, तो उत्तर क्या लिखोगे, दो चरों का रैखिक समीकरण, ये दो चर है और यही बस क्या होगा, यही इसका उत्तर होगा। दूसरा देखो यहाँ पे ये अद्वितीय हल है, तो ये क्या लिखोगे, उत्तर अद्वितीय हल लोगे। इसे क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं कोई हल नहीं है। तो देखो यहाँ पे कोई हल नहीं, कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। इसे क्या कहते हैं, अनेक हल है। तो देखो यहाँ पे अनंत अनेक हल ये लिखा हुआ है, ये इसका उत्तर रहेगा। देखो बहुत आसान है ना, इसी तरह से आपको दिमाग लगाना है और छांटना है। इसको मैं, इसको कहते हैं, ये जो सूत्र है ना, ये जो सूत्र है ये अद्वितीय हल का सूत्र है। ये किसका सूत्र है, कोई हल नहीं, ये अनेक हल का है। तो इस प्रश्न में अद्वितीय हल के बारे में कहा है तो अद्वितीय हल आपको उठाना है। अगर कोई हल नहीं है कहेगा तो क्या करोगे, जैसे कि यहाँ पे देखो कोई हल नहीं है तो कोई हल नहीं का सूत्र ये रहा, ठीक है। अनंत अनेक, अनंत अनेक हल कहेगा तो क्या करना है, आपको उत्तर क्या लिखना है, जैसे कि ये कहा है तो इसको लेना है, बस बहुत आसान है। इसके बाद रिक्त स्थान देख लेते हैं। रिक्त स्थान में देखो समीकरण दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पांच में यदि एक्स बराबर एक हो तो एक वाई का मान क्या होगा, वाई का मान भी एक होगा, ठीक है। यहाँ पे इसके मान रैखिक हो जाएगा और इसमें तीन से पांच आ जाएगा। सत्य असत्य देख लेते हैं, तो ये सत्य है, ये सत्य है, लेकिन ये असत्य प्रश्न है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखो क्या कहे, दो चरों के रैखिक समीकरण में अनेक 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 हल होते हैं, ये सही कह रहा है। और यहाँ पे देखो प्रत्येक हल को निरूपित करने वाली रेखा पर स्थित एक बिंदु होता है, ये सत्य है, लेकिन इन दोनों को रेखा को निरूपित रेखा प्रतिच्छेदी होगी, ये गलत कह रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे ये जो है द्वितीय हल कह रहा है, तो द्वितीय हल का सूत्र ये होता है, इसका उत्तर मैंने लिख दिया है। इसका उत्तर क्या होगा, दो चरों, ठीक है, एक और दो, दो चर है तो दो चरों का, ठीक है, इसका हो गया। दो प्रश्न यहाँ पे मिल गया आप लोगों को। चलो आगे देखो, इसको क्या कहते हैं, देखो यहाँ पे ये है व्यापक और ये क्या है, कोई हल नहीं है, तो कोई हल नहीं कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। ये तीसरा इसका उत्तर हो जाएगा, तो ये दोनों तीसरा ही है, ठीक है, तीसरा तीसरा में आ जाएगा।
यहाँ पे ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे और ये जो है ये सभी बराबर है, तो इसे क्या कहते हैं, अनेक हल। देखो अनेक हल कहाँ पे है, तो यहाँ पे देखो संपाती निरूपित करता है क्या दे दिया है, इसका मतलब ही ये है कि अनेक हल है, ठीक है। और ये वाला जो है x बराबर जीरो, तो मतलब y का मान माइनस तीन अपान दो, तो ये हो जाएगा, ठीक। अब एक वाक्य एक शब्द में उत्तर देख लेते हैं। तो देखो पहला प्रश्न क्या है, दो चरों में रैखिक समीकरण के मानक रूप ये x plus b x plus c बराबर जीरो। इसी तरह से रैखिक समीकरण y बराबर एम एक्स प्लस तीन में यदि x बराबर माइनस दो y बराबर पांच हो तो m का मान क्या होगा, तो माइनस एक होगा। और ये जो है दो संतरे और सेब वाला जो है सत्तर रुपये है, तो इसको एक समीकरण बनाना है, तो दो संतरे कह रहा है तो दो एक्स और पांच सेब कह रहा है, इसका मतलब पांच वाई, और कितने रुपए दोनों मिला के सत्तर रुपए। तो इस तरह से एक समीकरण का निरूपित करना है। समझ में आ गया, बहुत आसान था। मैंने आपको दो नंबर के प्रश्न दिखा दिया है, अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ चर्चा नंबर के प्रश्न। तो ये प्रश्न आपको देखना है, इंपॉर्टेंट है। पहले तो समीकरण बनाओगे, तो देखो यहाँ पे क्या है, तीन बल्लों तथा छह गेंद, तीन बल्ले मतलब तीन एक्स, छह गेंद मतलब छह वाई, तो देखो तीन एक्स प्लस छह वाई, ठीक है, दोनों की कीमत कितनी है उनचालीस सौ, उनचालीस सौ लिख दो। इसी तरह से एक बल्ले मतलब एक बल्ले मतलब एक एक्स, या फिर सिर्फ एक्स बस लिख सकते हो, क्योंकि एक का गुणा एक्स के साथ होने पर एक्स ही आएगा। और तीन गेंदों तीन वाई हो जाएगा, ठीक है, ये तीन एक्स और ती, तीन, सॉरी तीन एक्स और ये वाई है ना, इसको वाई लिखना है, मैं एक्स एक्स बोल रहा था, ठीक है, छह वाई। इसी तरह से ये तीन, यहाँ पे एक एक्स और यहाँ पे तीन वाई हो जाएगा। देखो ये इस तरह से यहाँ पे तीन का है और देखो यहाँ पे दो लिखा है, तो ये तो गलत है, जबकि यहाँ पे कितना है तीन है ना, तो तीन है तो तीन करेंगे, या तो इस प्रश्न में कहीं ना कहीं गलती होगा तो उसे सुधार लेते हैं। यहाँ पे दो दिया, देखते हैं सॉल्यूशन में है क्या, सॉल्यूशन सही है कि गलत है चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तीन आ गया बाहर, ये हो जाएगा उनचालीस, ठीक है, और यहाँ पे हमने रख दिया, एक सेकंड मैं इसका सही देख लेता हूँ कहाँ पे है। यहाँ पे ये दो एक्स लिया है, ठीक है, दो एक्स लिया है, दो एक्स को लेकर हल कर रहा है, मतलब यहाँ पे तीन नहीं होगा, ये दो होगा, ठीक है, ये दो है, याद रखना, ठीक। चलो अब मैं आपको बताता हूँ इसे बनाते कैसे हैं, बहुत आसान प्रश्न है। यहाँ पे ना प्रतिस्थापन विधि का भी उपयोग कर रहे हैं। प्रतिस्थापन विधि जानते हो क्या होता है? प्रतिस्थापन विधि में ये जो x वाला मान है यहीं पे रहने देते हैं, ठीक है, कुछ नहीं करेंगे, लेकिन y को इस पार ले जाएंगे क्या हो जाएगा माइनस, जैसे कि उनचालीस माइनस उनचालीस सौ माइनस छह वाई हो गया। अब ये जो x है मुझे अकेला चाहिए, ठीक है, जैसे मैंने x, तीन एक्स को अकेला किया तो अब x बस को अकेला चाहिए, तो तीन कहाँ पे आएगा, नीचे में आ जाएगा, तो ये बन गया x की वैल्यू प्राप्त हो गया। समझ में आ गया x की वैल्यू कितना प्राप्त हुआ, इतना प्राप्त हुआ।
ठीक, अब क्या करने वाले हैं, अब हम y के जगह पे कुछ मान रखेंगे। मान लो जैसे कि y का मान मैं यहाँ पे रख लेता हूँ 500 रख लेता हूँ, ठीक है। सपोज जैसे कि यहाँ पे दिया है तो 500 रख लेता हूँ, अपने हिसाब से रख सकते हो वो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे 500 रख लिया, तो पांच गुणी छह कितना होता है, तीस होता है, छह पंचे तीस, तीस में इसको घटाओ कितना बचेगा, नौ, ठीक है, नौ सौ बचेगा। तो नौ सौ बचेगा और तीन से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, तीन से डिवाइड करोगे तीन आएगा, तीन सौ आएगा, तो ये तीन सौ आ गया, ठीक है। तो इस तरह से निकल गया, ऊपर में तीन सौ और नीचे में पांच हो गया, ठीक है। एक का मान रखा जाता है तो एक का मान ऑटोमेटिकली क्या होता है, प्राप्त तो हो जाता है, याद रखना। अब क्या कर रहे हैं, उसी मान में दोबारा फिर से मान रखेंगे, ठीक है। यहीं पे इस बार छह सौ रख दिया, एक नेक्स्ट बार सात सौ रख दिया तो माइनस सौ, और जब छह सौ रखा तो सौ प्राप्त हुआ, ठीक है। अब क्या करेंगे, जस्ट प्रक्रिया दूसरे समीकरण में करने वाले हैं, ठीक है। दूसरा समीकरण, दूसरा समीकरण क्या है, एक्स प्लस टू वाई, तो इसको इस पार ले जाओ, तेरह सौ माइनस दो वाई हो जाएगा, तेरह सौ माइनस दो वाई, तो पहले में क्या करेंगे, यही पांच सौ रख देंगे, छह सौ सात सौ को रख देंगे। तो वैल्यू क्या है, ये जो है ना, ये थोड़ा सा दिखाता हूं मैं आपको, ये देखो यहाँ पे रखते गए, y का मान तो x का मान तीन सौ, x का मान यहाँ पे सौ और x का मान माइनस सौ, तो मतलब दोनों वैल्यू क्या प्राप्त हो, बराबर। और जब भी x और y के मान बराबर होते हैं तो क्या प्राप्त होगा, अनंत अनेक हल होगा। उसका मतलब सभी मान बराबर है, मतलब अनंत अनेक हल होगा। तो अनंत अनेक हल में दोनों रेखाएं एक ही रेखा पर प्रतीत होती है, कभी दिखाई नहीं देता है कि दोनों रेखाएं अलग अलग हैं, ठीक है। लेकिन आपको उसे समझना है कि दो हमने रेखा खींचा है और दोनों रेखाएं अगर एक ही रेखा पे दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि ये एक रेखा निरूपित कर रहा है और ये वाला जो है डिब्बा दूसरा रेखा निरूपित कर रहा है, तो इसका हल क्या होगा, एक रेखा में होगा। तो आपको इस तरह से बना के बता देना है, समझ में आ गया। तो एक रेखा में ये निरूपित हो रहा है। चलो दूसरा देखते हैं। सभी प्रश्नों को इस तरह समझाने की जरूरत तो नहीं है, बहुत आसान होता है ये। देखो दो केजी सेब और एक केजी अंगूर कह रहा है, तो दो केजी सेब तो दो एक्स और ये वाई हो जाएगा और दोनों की कीमत इतना। इसी तरह से दो किलो सेब और दो किलो अंगूर, तो दो एक्स दो वाई प्लस क्या कर दोगे, बराबर करके तीन सौ बीस लिख दोगे, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने किया है। यहाँ पे देखो, हाँ ये चार है, सॉरी दो कह रहा था, चार है यहाँ पे, ठीक है, चार है, तो चार एक्स हो गया। अब पहले इसका प्रतिस्थापन करो, बाद में इसका, ठीक है, वो एक्स की वैल्यू रखोगे आसानी से निकल जाया करेगा। बहुत आसान होता है ऐसे प्रश्नों को बनाना। तो आगे मैं दिखा देता हूं, इसका उत्तर ये रहा, ठीक है। इसके बाद देखो ये आठवां प्रश्न है, इसका उत्तर भी देखो लगा हुआ है। तो यहाँ पे इस प्रश्न में क्या करने के लिए क्या है, देखो समानता या संपाती है कि नहीं ये बताना है, ठीक है। तो देख लेते हैं, ये बहुत आसान है। ये पहला समीकरण है, इसका मतलब क्या होगा, ये दूसरा समीकरण है। अगर ये पहला समीकरण है मतलब क्या होगा, ए बी सी, तो ए वन बी वन C one, ये दूसरा है तो A two B two C two, बस ऐसे ही करना है। फिर A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two, ऐसे कर देंगे। तो देखो क्या हो रहा है कि A one upon A two कर रहे हैं पांच बटे सात, B one upon B two minus चार बटे छह, क्या ये दोनों मान बराबर नहीं, तो इसका मतलब अद्वितीय हल है, तो ये अद्वितीय हल है, ठीक है। तो क्या होगा, अद्वितीय हल है तो रेखाएं जो युग्म है एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है कह रहा है, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे संगत युग्म या असंगत है बताना है, कैसे पता करोगे, सेम प्रक्रिया, दो समीकरण है, इन दोनों को पहला दूसरा नाम रख दो, देखते हैं इन तीनों का मान बराबर है कि नहीं। तो यहाँ पे ये दोनों को तो एक मान तो बराबर हो रहा है, ये और ये वाला, क्यों, क्योंकि ये कट रहा है तो देखो एक बटे दो प्राप्त हो रहा है, ये कट रहा है तो एक बटे दो, लेकिन ये जो मान है वो आठ बटे नौ प्राप्त हो रहा है, इसका मतलब ये दोनों बराबर ये नहीं थे, इसका कोई हल नहीं है होगा। क्या होगा, कोई हल नहीं है, और कोई हल नहीं है इसका मतलब क्या है, असंगत होगा, ठीक है, समझ में आ गया, कोई हल नहीं मतलब असंगत होगा। चलो अगला देखते हैं। इसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूं ये दसवां प्रश्न है, ठीक है, ये दो नंबर के लायक प्रश्न है, इसमें कोई खास बात नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं लगा मुझे। यहाँ पे बस बताना है कि अद्वितीय हल है या नहीं, तो ठीक है, जैसे अगर मान बराबर नहीं होता, यहाँ पे देखो कोई हल नहीं है ये, ठीक है, कोई हल नहीं है तो इसका सूत्र क्या लिखें, असंगत होता है, सीधी सी बात। प्रतिस्थापन विधि आपको पता है, अभी मैंने प्रतिस्थापन विधि आपको बताया था ना, जब ग्राफ बना रहे थे तो ग्राफ वाला जो विधि है वो प्रतिस्थापन विधि है, ठीक है। तो प्रतिस्थापन विधि बहुत सरल विधि होता है, बहुत ईजी और बहुत आसानी से बन जाने वाला। देख लो कैसे होता है प्रतिस्थापन में एक मान को हम देखो, ये एक समीकरण बनेगा, ये दूसरा समीकरण, तो पहले ये वाला जो समीकरण है, ठीक है, इसमें से इस वाले मान को प्रतिस्थापित कर देंगे, तो ये जो t है माइनस में है तो क्या हो जाएगा, इस साइड आके प्लस हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे देखो तो एस बराबर ये हो गया, ठीक है, ये पहला समीकरण। दूसरा समीकरण को भी थोड़ा हल करके इस तरह से छोटा कर लेते हैं, तो इसे छोटा करके t का मान यहाँ पे निकल गया, कितना अच्छा है, इस मान को कहाँ पे रख सकते हैं, यहाँ पे रख सकते हैं, तो छह और तीन कितना होगा, नौ, तो s का मान कितना आ गया, नौ। अब इस नौ को यहाँ पे रखेंगे तो t का मान कितना आ जाएगा, छह तो सॉरी रखने की जरूरत नहीं, t का मान तो निकल चुका है ना, तो s का मान और t का मान दोनों निकल चुका है, तो यही s और t का मान <coughs> बताना था, ठीक है। आगे देखो, इसके बाद प्रतिस्थापन विधि से इसको भी कह रहा है, ये सेम टू सेम सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में कोई भी चेंजेस नहीं होता है, मैं आपको सिर्फ उत्तर दिखा देता हूँ, ये रहा। तेरहवां प्रश्न देखो, विलोपन विधि से हल कीजिए कह रहा है, तो दिखाता हूँ इसका उत्तर आपको क्या लिखना है, देख लो। ये विलोपन विधि, विलोपन विधि में क्या करते हैं, ये प्रतिस्थापन विधि के जस्ट उल्टा होता है, मतलब अलग होता है ये। विलोपन विधि में क्या होता है कि ये जो पहला पहला पद है या ये ये दूसरा दूसरा पद है, जब भी हम ऐसे पदों को देखते हैं, ठीक है, ये एक्स और वाई वही बस चर है, तो इन चरों में से किसी एक चर के मान को बराबर किया जाता है, ठीक है, कोई भी एक चर, चाहे आप इसको बराबर करो या फिर आप y को बराबर करो, तो इसको कहते हैं विलोपन विधि कहते हैं। तो देख सकते हो विलोपन विधि में x का मान दो और y का मान एक है, ठीक है। मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, आप लोगों को पता होगा विलोपन विधि क्या होता है, क्योंकि स्पष्टली प्रश्नों में कहा जाता है कि आपको सिर्फ विलोपन विधि में बनाना है।
आपको प्रतिस्थापन विधि में बनाना है, ग्राफ विधि में बनाना है, तीन से चार विधि होते हैं, समीकरण निकाय विधि में बनाना है, तो चार विधि में जानता हूँ जहां तक एक प्रश्न को चार विधि में बनाया जा सकता है। तो जिस विधि से बनाने के लिए कहेगा उन्हीं विधि से आपको बनाना है। इसके बाद पंद्रहवां प्रश्न भी विलोपन विधि है, ये सब चर्चा नंबर के प्रश्न है, ठीक है। एक्स का मान देख लो, ये रहा। फिर सोलहवां प्रश्न देखो, सोलहवां का उत्तर मैं दिखा देता हूँ यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद थोड़ा सा ये रहा। फिर सत्रहवां भी क्या है, समीकरण यहाँ पे दिया हुआ है, प्रतिस्थापन विधि में कह रहा है, तो इसका उत्तर देख लो। और अट्ठारहवां दिखा देता हूँ, ये रहा अट्ठारहवां प्रश्न। और इसके बाद है उन्नीसवां दिखाता हूँ, ये रहा, ठीक है, उन्नीसवां। और इसके बाद है ये वाला भी दिखा देता हूँ, ये रहा, ठीक, और यहाँ तक के। अब बीसवां प्रश्न देखो, ये सब बहुत आसान है, विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि, ऐसे विधियों में बनाना तो बहुत ईजी होता है। मैं इसका उत्तर दिखाता हूँ आपको, ठीक है, ये रहा इसका उत्तर, ठीक। तो इसमें कुछ ज्यादा समझाने लायक नहीं है, आप लोगों को पता है, आप सभी समझदार हो। आ, क्या होता है प्रतिस्थापन विधि, ठीक है, क्या होता है विलोपन विधि, तो ये भी प्रतिस्थापन विधि में है, देख लो, ठीक है। तेईसवां प्रश्न दिखाता हूँ, ये थोड़ा सा हटके है, ठीक है, लेकिन इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, समीकरण बनाना है। तो देखो सात और नौ, तो ये सात एक्स है और ये ये नौ एक्स, ये सात एक्स है, ये चार वाई और ये तीन वाई हो जाएगा, ठीक है। दोनों में डिफरेंस चार दो हजार का ही है, ठीक है। चलो आगे दिखाता हूँ और इसको हल कैसे करना है, इस प्रकार से आपको हल करना है। फिर चौबीसवां प्रश्न देखो, ये चौबीसवां प्रश्न, ठीक है, यहाँ तक के। पच्चीसवां प्रश्न देख सकते हो, ये पच्चीसवां प्रश्न, ठीक है। जब भी आप एग्जाम दिलाने जाओगे तो इन प्रश्नों को पढ़ के जाना है। फिलहाल मैं आपको फटाफट बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ज्यादा समय ना लेते हुए। और ये सोलहवां प्रश्न है, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटा कोण से 18 डिग्री अधिक है कह रहा है, तो बहुत आसान है, देख लो 180 और ये 18 अधिक है कह रहा है, तो वाई में 18 अधिक कर देना है, हल करोगे तो वही प्रतिस्थापन विधि से हल कर देना, उत्तर आ जाएगा, ठीक है। सत्ताईसवां प्रश्न देखो, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसका उत्तर भी मैं आपको दिखाते जा रहा हूँ। ये है अट्ठाईसवां प्रश्न और अट्ठाईसवां प्रश्न का उत्तर ये रहा, ठीक है, यहाँ तक के। ये थोड़ा सा लेंदी प्रक्रिया दिखा रहा है, अगर आप चाहो तो इसको छोड़ सकते हो, ठीक है, इसके आने की संभावना कम होंगे। और ये रहा, और आप सभी को पता है कि हमेशा पूरे प्रश्न में दो प्रश्न होते हैं, एक अथवा में होता है और एक, तो एक सब हो सपोज फंस गया तो दूसरे की फंसने की फंस उसको समझने या बाकी चीज करने की आवश्यकता भी नहीं है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, इसके बाद तीसवा प्रश्न देखो, ये रहा तीसवा प्रश्न, ठीक है, ये और ये इकतीसवां प्रश्न देख सकते हो। पहले समीकरण बनाना है, समीकरण बनाने के बाद ही हल करोगे तभी हल होगा, पहले ही समीकरण बिना समीकरण बनाए ये हल नहीं होता है, ठीक है। ये ग्राफ है, अब इसका जो ये वाला पॉइंट दिखा देता हूँ, ये रहा, ठीक है, इतना, और ये थोड़ा सा ये रहा।
और ये वाला ग्राफ भी बना है इसमें, ठीक है। बत्तीसवां देखो, ये बत्तीसवां प्रश्न है, ठीक है, ये तैंतीसवां प्रश्न है और इसका उत्तर मैं दिखाता हूँ। ये रहा तैंतीसवां का। चौंतीसवां का देखो, चौंतीसवां का उत्तर यहाँ पे लगा हुआ है, छोटा है, ठीक है। इसके बाद पैंतीसवां का दिखाता हूँ, पैंतीसवां प्रश्न, और ये इसका उत्तर है पूरा, ठीक। छत्तीसवां प्रश्न भी बहुत सारे प्रश्न हैं, तो सबका सॉल्यूशन दूंगा तो बहुत टाइम लगेगा, इसलिए सॉल्यूशन का उत्तर दिखा देता हूँ। और ये सब चार ही विधि पे पूरा घुमा है प्रश्न, प्रतिस्थापन, विलोपन, ठीक है, यही विधि है, ग्राफ विधि है, तो इन्हीं सभी विधियों में विधियों में ये घूम रहा है। ये वाला देख सकते हो, ठीक है, इसका आधा हिस्सा ये रहा और इसका जो आधा हिस्सा है वो ये रहा, फिर इसका आधा हिस्सा है ये रहा, ठीक है, और इसका आधा हिस्सा, ठीक है, यहाँ पे तो अट्ठाईस अड़तीसवां प्रश्न आ गया ना, ठीक है। अड़तीसवां देख लो, पूरा मैं दिखाता हूँ, ये अड़तीसवां पूरा कंप्लीट है। इन सभी प्रश्नों की आपको प्रैक्टिस करते रहना है। और ये रहा उनचालीसवां प्रश्न, और ये व्रज गुणन विधि में कह रहा है, हाँ एक विधि और मैं भूल गया था, ये व्रज गुणन है, ये मुझे बहुत आसान और सरल लगता है, ठीक है। ये चालीसवां प्रश्न देख सकते हो, और ये वाला प्रश्न भी इम्पोर्टेंट है, और ये यहाँ तक के, ठीक है, चालीसवां देखो, अगला है इकचालीसवां प्रश्न, तो यहाँ से यहाँ तक और ये रहा यहाँ तक, ठीक है, इसका थोड़ा सा यहाँ पे है। इसके बाद बयालीसवां प्रश्न, ठीक है, तो बयालीसवां प्रश्न प्रश्न क्रमांक चौदह की तरह बनेगा कह रहा है, तो वो छोड़ देना, ठीक है। आगे देखो तिरालीसवां प्रश्न देखो, इस तरह से बिंदु पॉइंट में दिया है, ठीक है, इसको भी बनाना है आपको। ये बहुत आसान आसान प्रश्न है, ऐसा लग रहा होगा कि बिंदु पॉइंट में दिया है तो बहुत टफ होगा, नहीं, टफ नहीं रहता है, बहुत ईजी रहता है। मैं जब आप लोगों को पढ़ा रहा था तो उस समय मैंने ऐसे प्रश्नों का सॉल्यूशन करके भी दिखाया था, तो बहुत ईजी होता है, पर अभी समय कम है इसलिए आपको दिखा रहा हूँ। अब क्या है, आपको सिर्फ इसे देखना है और रट भी सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि सेम टाइप के प्रश्न आते हैं, अगर एक रटे हो तो उससे रिलेटेड प्रश्न बन जाते हैं। और ये रहा इसका ग्राफ, छियालीसवां प्रश्न देखो, ये छियालीसवां प्रश्न और इसका ग्राफ ये रहा, ठीक है। अब सैंतालीसवां दिखाता हूँ, ये सैंतालीसवां प्रश्न, सैंतालीसवां का जो आधा हिस्सा है वो यहाँ पे है और ये रहा इसका आधा हिस्सा, और इसका और कुछ हिस्सा है वो पूरा यहाँ पे है। तो इस तरह से इसमें जो कुल प्रश्न है वो सैंतालीसवां सैंतालीस प्रश्न दिए हुए थे। अब इन सभी प्रश्नों की आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। जैसा भी करना चाहो कर लो, चाहे आप रटना चाहो रट सकते हो, याद करना चाहो याद कर लो, जैसा भी जो भी करना चाहते हो कर लो, क्योंकि प्रश्न जो है ऐसे ही एग्जाम में आएंगे।